Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज 5 जनवरी को RRB NTPC के शिफ्ट 1 के क्वेश्चंस हमारे पास आ चुके हैं। इन सभी क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं ये 100% जेन्युइन और ऑथेंटिक क्वेश्चन है। किसी क्वेश्चन में डाउट लगता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जब शिफ्ट 2 का एनालिसिस किया जाएगा, दोनों को शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 को, तो उस वक्त हम उस क्वेश्चंस को वहाँ से हटा देंगे और उसका PDF फाइल जो है एक ही साथ आपको हमारे एंड्रॉयड ऐप पर मिल जाएगा, जिसको आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने पहले ही इसे डाउनलोड या इंस्टॉल किया हुआ है तो उसे अपडेट ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि लेटेस्ट वर्जन 8.0 जो है वो आ चुका है। इसमें जो एरर था उसको हम लोगों ने उसे रिमूव किया है, तो डाउनलोड होने में अब PDF दिक्कत नहीं होगी वहाँ पर। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके इसे एक्टिवेट कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जिस तरह आप लोगों ने वीडियो को प्यार दिया है, लगातार आपने हमें सपोर्ट किया है, तो आगे भी इसी तरह से करते रहिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? 29 अप्रैल को मनाया जाता है इंटरनेशनल डांस डे। ये सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो अब दिवस से जो है क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो रेगुलर आपको जो है दिवस को अब देखते रहना है। दिवस जितने भी इंपॉर्टेंट दिवस हैं उन सबको अच्छी तरह से याद कर लीजिए। भाषा के आधार पर पहला राज्य कौन बना था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। यानी भाषाई आधार पर जो है कौन सा राज्य पहली बार बना था, आंसर होगा आंध्र प्रदेश बनाया गया था। इसके बाद है वात्या भट्टी, या जिसको हम लोग फ्लास्ट ब्लास्ट फर्नेस कहते हैं, या फिर इसी को धमन भट्टी भी कहा जाता है, इसका आविष्कार कब हुआ, ये क्वेश्चन पूछा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। वात्या भट्टी का आविष्कार जो है 1709 ईस्वी में किया गया था। पहली वात्या भट्टी का आविष्कार जो है 1709 ईस्वी में अब्राहम डार्बी ने किया था। इंग्लैंड के थे ये, अब्राहम डार्बी ने किया था। इसके बाद देखिए बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया, ये पूछा गया है, ठीक है। चोल राजा थे ये, राजराज राजराजा चोल थे, ये चोल शासक थे, इन्होंने इसको बनवाया था बृहदेश्वर मंदिर। अब आप लोग कमेंट करके बताइए कि बृहदेश्वर मंदिर जो है वो कहाँ पर है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको भी बताइए। इसके बाद है फूल के अंडाशय के भीतर क्या पाया जाता है? फूलों के अंडाशय के भीतर जो है वो बीज पाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था, ये जो है बायोलॉजी का क्वेश्चन ये पूछ दिया गया। भारत के झारखंड में यूरेनियम की खान का नाम पूछा गया है, या इस तरह से पूछा गया है कि जादूगोड़ा जो माइन है वो किसके लिए है, शायद ऐसा भी पूछ दिया गया हो, वो यूरेनियम के लिए है। और ये भारत के झारखंड में है। झारखंड में भी याद रखिएगा पूर्वी सिंहभूम एक जिला है, पूर्वी सिंहभूम। पहले ये बिहार में था, जब झारखंड बना 2000 में, ठीक है, बिहार से अलग होकर जब झारखंड एक नया राज्य बना तब वहां पर ये चला गया। तो पूर्वी सिंहभूम ये जिला भी आपको याद रखना है। और यहीं पर जादूगोड़ा माइन है जो यूरेनियम की खान के लिए प्रसिद्ध है, यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है भारत के झारखंड में। तो अगर जो भी क्वेश्चन पूछा गया होगा वो इस एक्सप्लेनेशन में क्लियर हो गया होगा। कमेंट करके फिर भी आप बता दीजिएगा एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या था। देना और विजय बैंक को किस बैंक के साथ मर्ज कर दिया गया है? देखिए ये क्वेश्चन हमने बताया हुआ था आपको, बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ मर्ज किया गया है और वो क्वेश्चन पूछ दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर है, महात्मा गांधी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो ये भी क्वेश्चन जो है बहुत अच्छा है। तीनों बार जो, अच्छा ये जो है दूसरे गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। गोलमेज सम्मेलन कितने हुए थे? टोटल हुए थे तीन, ठीक है, पहला, दूसरा और तीसरा। तीनों गोलमेज सम्मेलन में जिन्होंने भाग लिया वो नाम भी याद रखिएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पहले, दूसरे और तीनों में भाग लिया था। गांधी जी ने सिर्फ दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। इसके बाद क्वेश्चन है, ला लीगा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? Current Affairs का क्वेश्चन पूछा गया था, 2019 का क्वेश्चन, 2020 का क्वेश्चन भी इस Current Affairs का ये। ला लीगा के जो ब्रांड एम्बेसडर है कौन है? रोहित शर्मा है, ठीक है। इसके बाद देखिए ब्रांड एम्बेसडर वाली अगर वीडियो आपने देखी होगी तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली वहीं से है। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है शेड्स ऑफ सैफरन, ये एक बुक है, ये किसने लिखी है? सबा नकवी ने लिखी है। सेफ शेड्स ऑफ सैफरन जो है किसने लिखी है? सबा नकवी ने लिखी है। इसके बाद क्वेश्चन है यूएनओ के आठवें महासचिव कौन थे? तो यूएनओ के आठवें महासचिव का नाम था बान की मून, और जो नौवें महासचिव है वो कौन है? एंटोनियो गुटेरस, ठीक है, नौवें महासचिव है और आठवें जो थे वो बान की मून थे। इसके बाद है पेट के द्वारा कौन सा एंजाइम बनाया जाता है? बहुत ही अच्छा सवाल है, पेट के द्वारा कौन सा एंजाइम, तो पेप्सिन। और अगर एसिड पूछ देता है तो फिर आप याद रखिएगा पेट में जो है एच सी एल अम्ल बनता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी पूछा गया है आने वाले शिफ्ट में वो रिपीट भी हो सकता है और जो नहीं पूछा गया है वो भी आपसे पूछा जा सकता है। सीएए के बारे में पूछा गया तो सीएए का जो फुल फॉर्म है आपको मालूम है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट होता है। इसके बाद ट्राई का फुल फॉर्म हमने कई बार आपको बताया हुआ है, जब आपको हमने वर्तमान में कौन क्या है ये वीडियो अगर आप हमारी देखते हैं तो उसमें ट्राई के अध्यक्ष के बारे में हम बताते हैं और वहां पर आपको हम बताते हैं कि telecom regulatory authority of India जो है ये, ये इसका फुल फॉर्म होता है, जो भारत की सभी टेलीकॉम कंपनियों को रेगुलेट करती है, उस पर नियंत्रण रखती है। इसके बाद देखिए यहाँ पर 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। सवाल आपसे ये भी पूछा जा सकता है राष्ट्रीय युवा दिवस किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो स्वामी विवेकानंद के जन्मतिथि यानी जन्म दिवस पर जो है राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। उसी तरह से आपसे पूछा जा सकता है राष्ट्रीय खेल दिवस, तो ये मनाया जाता है किसके? मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर है, फोर्ट विलियम कहाँ बनवाया गया था? फोर्ट विलियम जो है कलकत्ता में बनवाया गया था। पहले इसको हम लोग कलकत्ता ही कहते थे, अब ये कोलकाता हो चुका है।
ठीक है, यस क्वेश्चन को भी देख लीजिए। इसके बाद है आईएमएफ में कितने सदस्य होते हैं। आईएमएफ का मतलब होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसको अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष कहते हैं, और इसमें टोटल जो है 190 सदस्य हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन लीफो पूछ दिया गया है। देखिए ये क्वेश्चन हमने आपको नहीं बताया था फुल फॉर्म में, लीफो का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आज देखिए ये पूछ दिया गया है लास्ट इन फर्स्ट आउट, ये इसका फुल फॉर्म होता है। इसी तरह से इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और है जो आपसे पूछा जा सकता है। अगर लीफो पूछा गया है तो फीफो भी पूछा जा सकता है, ठीक है। फीफो का मतलब होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है, पहला होगा इस तरह से फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, यानी जो पहले आएगा वही पहले जाएगा। ये कंप्यूटर की टर्म है लीफो। लीफो का मतलब है जो लास्ट में आएगा वो पहले जाएगा, यानी लास्ट इन फर्स्ट आउट। और फीफो का मतलब हो गया फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो बहुत आसान है, इस दोनों को याद रखिएगा। सीएसएस भी पूछ दिया गया। सीएसएस का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। सीएसएस का फुल फॉर्म क्या होता है? Cascading style sheet. इसके बाद देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ पर पूछा गया तमिल में जो नया वर्ष है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो इसको पुथु, पुथुरुषम कहते हैं या फिर पुथुंडू कहते हैं। इस ये 14 अप्रैल को मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। दोनों नाम आप याद रखिए, पुथुंडू या फिर पुथुरुषम। तमिल में नया वर्ष जो है वो इसी नाम से जाना जाता है। खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, ये सवाल पूछा गया है। मोहम्मद अली और शौकत अली, ठीक है। या कई बार आपको वहां पर अली बंधु भी लिखा हुआ होगा, अली बंधु ने किया था। तो मोहम्मद अली और शौकत अली ये दोनों भाई ने मिलकर खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किया था। खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? 1919 में हुआ था। इसके बाद यहाँ पर सवाल देखिए, अगला सवाल है गोवा के नए मुख्यमंत्री कौन है? तो गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं, ठीक है। प्रमोद सावंत जो है मनोहर पारिकर के पहले मनोहर पारिकर वहां पर मुख्यमंत्री थे। मनोहर पारिकर के देहांत के बाद जो है वहां पर प्रमोद सावंत जी को मुख्यमंत्री बनाया गया। इसके बाद देखिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी, तो यूएनएससी के पूछा गया है कि अस्थायी सदस्य कौन नहीं है, ठीक है। और ऑप्शन में जो है वो भारत दिया गया था। तो आपको हमने बताया था कि भारत अभी रिसेंटली आपने अगर Current Affairs की वीडियो देखी होगी तो 1 जनवरी 2021 से भारत जो है अगले दो साल के लिए जो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर क्लियर हो गया कि ये भारत जो है इसका अस्थायी सदस्य नहीं है। अस्थायी सदस्यों की संख्या जो है वो पाँच होती है और अस्थायी सदस्यों के देशों की संख्या जो है वो दस होती है। टोटल पंद्रह मेंबर हैं इसके, ये आपको याद रखना, दस अस्थायी, ये दस अस्थायी और पांच अस्थायी। इसके बाद क्वेश्चन है ढोला सदिया जो पुल है उसका नाम क्या रखा गया है, किनके नाम पर रखा गया है? भूपेन हजारिका के नाम पर रखा गया है। अगला प्रश्न है न्यूटन के गति के पहले नियम का दूसरा, न्यूटन के गति के पहले नियम का दूसरा नाम क्या है, यानी उसको हम दूसरे नाम से किस नाम से जानते हैं? तो लॉ ऑफ इनर्शिया, जिसको जड़त्व का नियम कहा जाता है, इस नाम से हम लोग इसको जानते हैं। न्यूटन के गति के पहले नियम को किस नाम से जाना जाता है? लॉ ऑफ इनर्शिया, यानी जड़त्व के नियम से जाना जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन थे। कोई भी क्वेश्चन आप लोगों के पास अगर आता है, जो याद आता है, आप कमेंट जरूर कीजिए। उन क्वेश्चंस को हम लोग शिफ्ट 2 की एनालिसिस जब कराएंगे, शिफ्ट 1 और 2 उसमें एक साथ होगा, तो इन सभी क्वेश्चंस को उसमें फिर से ऐड किया जाएगा। ठीक है, थैंक यू सो मच आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.